नमस्कार दोस्तों, फेस्टिवल्स टाइम पर हमारे घर में बहुत तरीके के पकवान बनते हैं तो हम उन्हें खाते भी हैं। नतीजा होता है वेट गेन करना। तो उस बढ़े हुए वेट को हम कैसे लूज करें, तो उसके लिए दोस्तों आज मैं एक बड़ी ही शानदार हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है। खाने में इतना टेस्टी लगता है कि आप एक बार बनाएंगे तो उसे बार-बार बनाना चाहेंगे। तो स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। आइए आज बनाते हैं wheat bran चीला, यानी कि गेहूं के आटे के चोकर का चीला। और मैं बहुत सी सब्जियों के साथ बनाऊंगी तो इसका स्वाद बढ़ जाता है। तो दोस्तों इसे बनाने के लिए ये चौथाई कटोरी मैंने wheat bran लिया है, यानी कि जब हम आटे को छानते हैं तो जो चोकर निकलता है वही wheat bran होता है। आप मार्केट से भी ले सकते हैं, इसे आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं, कई ब्रांड्स में अवेलेबल है। उतना ही मैंने गेहूं का आटा लिया है जिससे रोटी बनाते हैं, यानी चौथाई कटोरी। स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी, आधा चम्मच जीरा, एक pinch hing, ये डाइजेस्ट में हेल्प करती है, टेस्ट भी बढ़ता है। आधा इंच अदरक के टुकड़े को और दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल लिया है। और दोस्तों ये कुछ सब्जी थी मेरे घर में, मटर हैं, गाजर हैं, sweet corn हैं, इन्हें मैं चॉपर से चॉप कर लूँगी। उसके बाद इन्हें भी इसमें मिला दूँगी। आपके घर में और भी सब्जियाँ उसे भी ऐड कर सकते हैं। ये एक चम्मच ड्राई रोस्टेड तिल मिलाया है, ये कुछ करी पत्ते हैं उन्हें डाल दिया है। धनिया है तो धनिया भी डाल सकते हैं। ये आधा कटोरी फ्रेश दही डाला है, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। रिक्वायरमेंट होगी तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए परफेक्ट बैटर बनाकर तैयार करूँगी। तो ये काफ़ी थिक है तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो देखिए इसे अच्छे से मिला लिया है। मिलाने के बाद इसे अच्छी तरह से फेंट लूँगी। तो देखिए हमारा परफेक्ट बैटर बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं ना ज़्यादा गाढ़ा है ना ज़्यादा पतला है, बस इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही होनी चाहिए। गैस की फ्लेम ऑन करके उस पर नॉन स्टिक तवा रख दिया है और उसे तेल से अच्छी तरह से लगा दूंगी ताकि हमारे चीले इस पर चिपके नहीं। अब देखिए ये गर्म हो गया तवा और इस पर छोटे-छोटे चीले बनाएंगे तो हम थोड़ा-थोड़ा बैटर डालकर इसे अच्छी तरह से फैला देंगे। तो एक बार में जितने तवे पे चीले आएंगे हम उतना बना लेंगे। दोस्तों छोटे-छोटे बनाएं तो इसे हैंडल करना बहुत आसान है। तो देखिए एक बार में तीन चीले आए हैं, बना लिए हैं। अब इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पर पकने दूंगी। लगभग दो से तीन मिनट बाद देखिए ये एकदम रंग इनका चेंज हो गया, ये काफ़ी खुश्क हो गए हैं। तो ऊपर से आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी गीले नहीं हैं। अब ब्रश से थोड़ा सा ऑयल इनके ऊपर लगा दूंगी और करछी की मदद से अब इन्हें फ्लिप कर दूंगी। तो देखिए कितना इजीली फ्लिप हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो मैंने सभी चीले को फ्लिप कर दिया है। अब दूसरी तरफ से भी हम इसे पकने देंगे। अब हमें ढकने की ज़रूरत नहीं है।
जब तक हमारे चीले गोल्डन क्रिस्प बनकर तैयार नहीं होते हैं, हम इन्हें अलट पलट कर अच्छी तरह से पका लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे चीले कितने अच्छी तरीके से दोनों तरफ से गोल्डन क्रिस्प सेक करके तैयार हुए हैं। तो अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप देख पा रहे होंगे कितने शानदार हमारे wheat bran चीला बनकर तैयार हुए हैं। ऊपर से क्रिस्पी हैं, अंदर से सुपर सॉफ्ट हैं। इसी तरह बाकी बचे हुए चीले भी मैं बना लूँगी। तो इतने बैटर में हमारे छः छोटे छोटे चीले बनकर तैयार हुए हैं, जो कि एक मेंबर के लिए फुल ब्रेकफास्ट है। साथ में मैंने करी पत्ते की चटनी सर्व की है। करी पत्ते की चटनी की रेसिपी आपको मेरे चैनल पर चटनी की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो दोस्तों, मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी wheat bran के चीले बनाइएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। आप देखिए कितने सुपर सॉफ्ट हैं और इनका जायका तो परफेक्ट है। दोस्तों, मैंने पहले भी बहुत Weight Loss की रेसिपीज़ दी हैं, wheat bran की भी बनाई हैं, जैसे wheat bran चीला है, wheat bran idli है, wheat bran dhokla है, wheat bran roti है, wheat bran laddu हैं और भी बहुत सी रेसिपी आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो बनाइएगा ज़रूर और बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी ऑन कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।